दोस्तो आज अपनी इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे DL-Ed के बारे में DL-Ed कहें, D-Ed कहें, JBT कहें, DITE करें या फिर कहें इसको हम ETT दोस्तो B-Ed बहुत जादा स्टुडेंट्स करते थे हर साल हर साल जैसे ही admissions open होते थे, तो लाखो, लाखो की ताइदात में students admission लेते थे अलग-अलग universities में B-Ed में, पर जैसे ही ये notification आया, कि अब primary job के लिए B-Ed जो चात्र होते हैं, जो B-Ed pass out हैं, वो लोग primary जो vacancies निकलती हैं, उसके लिए apply नहीं कर पाएंगे उसके लिए D-Ed वाले जो students हैं, या D-Ed वाले जो students हैं, जो बारवी के बाद 2 साल का course होता है, वही students apply कर पाएंगे तो ऐसे में बहुत ज़्यादा demand raise हो गई कि इसकी D-Ed की, D-Ed, diet, diet, जो भी कुछ होता है, आप अगरे सबसे देख लेंगे आपके state में, उसे क्या बोलते हैं, D-Ed की हम बात कर रहे हैं, तो 2 साल की जो D-Ed है, उसके demand बहुत ज़्यादा raise हो गई, बहुत ज़्यादा demand होते ही universities ने, colleges ने अपने fees से बढ़ा दी, जिसकी fees पहले बहुत कम हुआ करती थी, अब उसकी fees से देखा जाए, तो लाख भी पार कर चुकी हैं दोस्तों, आज अपनी इस वीडियो के माधियम से मैं आपको सब बाते बताऊँगा, कि क्या तो notification आया, कि B-Ed वाले जो students हैं, अब व इस वीडियो के माधियम से जादा कुछ जामने के लिए D.L.Ed.Course के बारे में दोस्तों, बने रही हमारे इस वीडियो के साथ, नमस्का दोस्तों, फिर एक बार स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने इस YouTube चैनल पर, जिसका नाम है Distance and Online Education in India और मेरा नाम है विरिंदे वर जैसे आप सभी जानते हैं, हम देश-विदेश की उनिवस्टी, कॉलिजिस, उनके कोर्सिस को explore and review करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाते हैं दोस्तों, D.A.C. जो होता है, वो बार दीके बाद होता है, हाला कि D.A.C. कोई नया कोर्स नहीं है या D.A.C. कोई नया कोर्स नहीं है जब हरियाना का option खुल गया, तो महा जाना students ने बंद कर दिया, हरियाना में admission लेना शुरू कर दिया और अब विडमना ये हो गई last year तक की D.A.C. की seatे हरियाना में fill ही नहीं होती थी मतलब हरियाना के जो colleges है, वो अपनी seats तक को नहीं भर पा रहे थे, यहीं देखते हुए D.A.C. को बंद कर दिया गया D.A.C. के colleges का चलना भी भारी पड़ गया था दोस्तो अब बात आती है, जैसे ही ये notification आया, कि अब जितने भी students ने B.A.C. पास की हुई है तो वो students प्राइमरी नौकरी में अपलाई नहीं कर पाएंगे जबकि ऐसा था तो अब जरूरत किसकी हुई D.A.C. की, तो जैसे ही ये चीजे बदली, तो बदलते ही अब D.A.C. की तरफ, मतलब D.A.C. की तरफ, रुजहान बहुत ही जादा हो गया दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है, तो मेरी आपसे गुजारिश है, आपसे रिक्वेस्ट है की आप हमारी वीडियो को अभी लाइक करें, चैनल को अभी सब्सक्काइब करें, जो की आपके लिए बिल्कुल फ्री है, बट इससे हमें प्रौतसान म इसमें भी एड्मिशन होता है, डिरेक्ट एड्मिशन भी होता है, डिरेक्ट एड्मिशन बहुत सारी प्राइवेट उनिवस्टी आपका एड्मिशन ले लेगी, प्राइवेट उनिवस्टी में एड्मिशन लेने से पहले क्या-क्या साब धनियां रखनी है, उस पर मैंने डीएड में एडमिशन ले सकती है टोटल दो साल का एक कोर्स होता है चार समिस्टर्स में एक्जाम होते है कुछ प्राइवेट उनिवस्टी हो सकता है कि स्कोर येरली मोड पे भी करवाती है क्वालिफिकेशन के लिए वही बारवी पास आपकी होनी चाहिए आपका एडमिशन हो जाएगा एज लिमिट की दोस्तों बात करें दोस्तों पढ़ने के लिए कोई एज नहीं होती पर हाँ वेकंसी के लिए एक ज़रूर होती है तो आपको अपने स्टेट में जो भी वेकंसी आएगी उस वेकंसी के हिसाब से उस एज को देखना होगा अपना फॉर्म डालने से पहले कोर्श की फीस के हम लोग बात करें जो फीस काफी कंसर्ण करता है स्टूडेंट्स के लिए क्योंकि अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग फीस भी हो सकती है जैसे हरियाना में इतना बुरा हाल हो गया दोस्तो कि 45-50,000 दो साल का एडमिशन हो रहा था पर अब क्योंकि वहाँ से D.A.D. नहीं हो रहा है तो उस फीस का कोई माईने रखती नहीं है तो बात आती है प्राइवेट उनिवस्टीज की कि प्राइवेट उनिवस्टीज से अगर हम करेंगे D.A.D. या D.A.D. तो फीस कितनी होगी दोस्तो D.A.D. करने के लिए प्राइवेट उनिवस्टीज में कम से कम आपकी पॉकिट में 85,000 दो साल के लिए होने चाहिए मतलब यह मान लीजिए कि 40,000 परियर फीस मान लो या आप मान लो 45,000 परियर minimum फीस बता रहा हूँ मैं आपको यह से कम में तो प्राइवेट उनिवस्टीज आपका एडमिशन लेंगी नहीं दोस्तो कंसल्टेंट से आप एडमिशन लेते हो जैसा मैं हमेशा आपको बोलता हूँ कंसल्टेंट को सिर्फ उसके कंसल्टेंट सी दे पूरी फीस देने की जरूद नहीं है पूरी फीस आप यूनिवस्टी को पे करें या फिर कंसल्टेंट को अगर फीस देते भी है तो उसकी फीस की रसीद मांगे फीस की रसीद का होना आपके पास बहुत जरूरी है क्योंकि अक्सर दोस्तों ये दिखा गया है कि आप तो अपनी फीस पूरी पे कर देते हो मतलब कि कंसल्टेंट को पर वो फीस युनिवरस्टी या कॉलिज तक नहीं पोचती है तो ये सब चीजे आपको पूरी करनी होगी अगर आप डिलेड में एडमिशन लेना चाहते हैं नोकरी के स्कॉप की हम अगर बात करें तो कितनी ज़्यादा नोकरी आऊंगी मतलब क्या वेकैंसीज हैं तो दोस्तों जब से क्या बीड़ वाले इस कॉम्पेटिशन से आउट हुए नोटिविकेशन आने के बाद में उस पर डिटेल वीडियो मैंने बनाई है उस वीडियो का आप देख लेना समझ जाओगे कि क्या ओडर आया था सुप्रीम कोर्ट में जो गया चांसिस अब ओपन हो गई है बहुत सारे ओप्शन सामने आ गए है तो डियलेट करना फाइदे का सौधा है गुल मिलाकर अब बीड की बात करें तो बीड तो अब कम ही स्टुइंट करेंगे दोस्तों कम ही लोग बीड में अडमिशन लेंगे और अब आप देखना अब बीड करेंगे अपने आपको कानूनी जानका बना सके और अच्छा लगा हूँ आज का हमारा वीडियो चैनल को सब्सक्राइब अभी कर दें साथ में लागा बेल आइकन भी दबा दें ताकि इसी तरह की जो एजुकेशनल वीडियो हम आपके लिए कर आते हैं वो आप तक पहुछ सके सबसे पहले बहुत बुश्चों के दोजन लिवाद हमारे इस वीडियो के साथ बड़े रहने के लिए झाल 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 झाल